मैं एक चातर हूँ, मैं पढ़ाई करता हूँ, और पढ़ाई करता हूँ, यह मुझसे आप इसमें बुला गया था, मैं इस सीच के लिए मापी मांगता हूँ मुखमंतरी दीसे तो वही विशेष सत्रुवेदी की भी इस से पूरे मामले पर प्रतिक्रिया सामने आई है, बता दे आपको कि मुखमंतरी दीश कुमार से माफी मांगते हूँ नजर आ रहे हैं, तो वही कहते हूँ नजर आ रहे हैं कि आवेश में आकर मुखमंतरी दीश कुमार को जान से मार की धम की दी थी इसी के साथ साथ इसके पीछे की वजवा बताते हुए नजराई विशेश चतुरवेदी और कहते हुए नजराई की बुंबई में उसके दोस जो है वो सबी लोग चिढ़ाते थे मुख्यमंत्री नितीश कुमार के द्वारा दिये गए विधान सभा में सक्स वाले बयान को लेकर हमेशा उसके दोस शिराते थे इसके बाद उसने मुख्यमंत्री को जान से मारने की धम की दी थी आपको बताते चले कि आरोपी विशेश चतुरवेदी दिल्ली में ग्लोवर फानेशल मार्केटिंग कंपनी में जॉब करता है शोशल मीडिया पर एक व परवरी को पटना के कोतवाली थाने में आईटी एक्ट समित का इधाराओं में मामला दर्श किया गया था तो वही पुलिस ने आरोपी को पुलिस नियाई खिरासत में भेज दिया गया है शात्रे ने मुख्यमंत्री नितीश कुबार से सारवचनिक तोर पर माफी मांगी ह उसने कहा है कि मैं चात्र हूँ पढ़ाई करता हूँ आवेश में आकर मुख्यमंत्री को बोल दिया था जिसे ही वापस ले रहा हूँ मुख्यमंत्री से माफी मांग रहा हूँ बता दे आपको कि तीन फरवरी को चात्र ने पटना चंक्शन पर एक यूटूब चैनल को बा जिससे मैंने आवेश में आकर यह सब बोल दिया नितीश कुमार विधान सभा में जुन संख्या नियंत्रन पर बयान दे रहे थे इस दौरान उन्होंने कुछ ऐसी बाते भी कही जिसे हम बता नहीं सकते इन्हीं बातों पर भाजपा और कॉंग्रेस की महिला विधाय को नह माफी भी मांग ली थी उन्होंने कहा था कि मेरे बयान से अगर किसी को ठेस पहुंची है तो उसके लिए मैं माफी मांगता हूँ नितीश कुमार ने हाला कि आपने बयान को लेकर माफी मांगी थी लेकिन उसके बाद विशेष चत्रुवेदी जो यूबख है उसने मुक्यमंतर नितीश कुमार से माफी मांगता हूँ नजर आ रहा था आरोपी विशेष चत्रुवेदी और कहता हूँ नजर आ रहा था रहा था कि मैं मुक्यमंतरी के बयान से नरास था इसलिए आवेश में आकर इस तरीके से बोल दिये धंकी दे डाली लेकिन इसके लिए माफी मांगता हूँ उसी के साथ साथ क्या कुछ कहता हूँ नजर आ रहा था सुना आपने तो फिलहाल इस खबर में पस इतना ही तमाम जोयनकारी के लिए बने रहे सिटी पोस्ट लाइफ के साथ इस वीडियो को लाइक करे शियर करे और चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले धन्यवाद